पूजा भट्ट, जिन्होंने 90 के दशक में अपनी बेहतरीन एक्टिंग से खूब नाम कमाया, लेकिन साथ ही अपने बोल्ड होने की वजह से काफी कुछ सुनना भी पड़ा। लेकिन उन सभी बातों का जवाब पूजा भट्ट ने काफी बोल्डली दिया। किन वजहों से उनको ट्रोल किया गया और उसके जवाब में पूजा ने क्या कहा, आइए आपको बताते हैं आज की वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नबीला उरूज और आप देख रहे हैं Aaj Ki Khabar. पूजा भट्ट अपनी मूवीज और एक्टिंग से ज्यादा कंट्रोवर्सी से जानी जाती हैं। अभी हाल ही में उन्होंने एक इंटरव्यू में ट्रोलर्स को मुंह तोड़ जवाब दिया। इस इंटरव्यू में बातचीत के दौरान उनके bold photoshoot, मैगजीन कवर पेज और पिता महेश भट्ट के साथ कंट्रोवर्शियल फोटोशूट की बात उठी, जिसमें वो अपने पिता को किस कर रही थी, जिसको लेकर पूजा ने कहा कि उनको इस किस में कुछ गलत नहीं लगता। पूजा ने कहा, मैं इसे सिंपल तरीके से देखती हूँ। मुझे लगता है कि बदकिस्मती से एक ठहराव की अवस्था में मोमेंट कैसे भी दिखाया और समझा जा सकता है। मुझे याद है कि शाहरुख खान ने एक बार मुझसे कहा था कि जब आपकी बेटियां होती हैं, खासकर जब वो छोटी होती हैं, तो वो अक्सर कहती हैं मॉम एंड डैड मुझे किस करिए, और वो इसके लिए तत्पर रहती हैं। अब इस उम्र में भी मैं अपने पिता के लिए भी वही 10 पाउंड की बच्ची हूँ। वो बंधन जीवन भर रहेगा। उन्होंने आगे कहा कि इस तस्वीर में एक पिता और बेटी के बीच का मासूम मोमेंट कैप्चर किया गया था, इसके लिए उन्हें सफाई देने की जरूरत नहीं है। आगे उन्होंने ये भी कहा कि अगर लोग बाप और बेटी के रिश्ते को अलग नजरिए से देख सकते हैं तो वो कुछ भी कर सकते हैं। फिर हम बात करते हैं फैमिली वैल्यूज की। What a joke. इस बारे में आपका क्या कहना है, कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत और बने रहिए Aaj Ki Khabar के साथ।